दोस्तों नमस्कार, doctor Shankar vet virtual classes में आप सबका स्वागत है। आज हमारे पास एक यूनिक केस है जिसका डिस्कशन हम लोग इसमें करने वाले हैं। एक प्रेग्नेंट कैटल में किस तरह से हम लोगों ने डायग्नोस किया कि इसके एब्डोमेन में इनलार्जमेंट क्यों है और कौन सी बीमारी है और किस तरह से प्रोसीड करते हुए उसे मैनेज किया। जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, एक गाय है जो लास्ट ट्राइमेस्टर की प्रेग्नेंट है और इसका पेट जो है बहुत ज़्यादा डिस्टेंडेड है और देख के लग रहा है कि बहुत ज़्यादा पेट के अंदर सूजन है। फिर इसे जब एग्जामिन किया गया, ये चल भी नहीं पा रही थी और अपने वेट को उठा भी नहीं पा रही थी। जब इसे प्रॉपरली एग्जामिन किया गया तो जब हमने इसे पाल्पेट किया तो फ्लूइड थ्रिल मिल रहा था और जब फ्लूइड थ्रिल मिलता है तो सस्पेक्ट किया जाता है कि इसके पेरिटोनियल कैविटी में फ्लूइड भरा पड़ा है। जैसा कि आप देख रहे हैं, ये जब बैठती भी है तो एकदम से डिस्टेंडेड है और इसका जो शेप है आप देख पा रहे हैं कि यहाँ ब्लोटेड बुल फ्रॉग की तरह है।
पे।
तो इसको डायग्नोज करने के लिए दो चीज़ें हैं, आप या तो एसाइटिस सस्पेक्ट कर सकते हैं या जो फीटल मेम्ब्रेन है उसकी Dropsy, एडिमा या Hydrops जिसे कहते हैं। तो यहाँ हम लोगों ने इसे डायग्नोज करने के लिए निडल प्रिक किया और देख रहे हैं कि आप फ्लूइड वहाँ से आ रहा है। तो एडवांस स्टेज ऑफ प्रेगनेंसी है और इतना ज़्यादा डिस्टेंशन है तो इसे डायग्नोस ये किया गया पररेक्टल एग्जामिनेशन के बाद कि ये हाइड्रोएलेंटोइस का केस है, यानी कि जो फीटल सैक है उसमें फ्लूइड भरा पड़ा है। तो हाइड्रोएलेंटोइस एक कॉमन प्रॉब्लम है जो फील्ड कंडीशन में देखने को मिलता है और इसको आपको डिफ्रेंशिएट करना होता है हाइड्रोअमनियन से। तो हाइड्रोएलेंटोइस को अगर आप देखें तो कोरियोएलेंटोइक जो फ्लूइड होती है उसका सिक्रीशन किसी तरह से भी बढ़ जाए तो ये हाइड्रोएलेंटोइस का केस आता है। इसमें मेनली प्लासेंटल डैमेज होता है या प्लासेंटोम का डिजनरेशन रहता है, उस सिचुएशन में इस तरह का फ्लूइड एक्युमुलेशन होना शुरू हो जाता है। या कभी कभी विटामिन ए डेफिशिएंसी से भी होता है। या हाइड्रोएलेंटोइस में टिपिकली फ्लूइड एक्युमुलेशन जो होता है बहुत फास्ट होता है, यानी कि 1 से 2 वीक के अंदर ही बहुत ज़्यादा फ्लूइड बढ़ जाता है, जबकि हाइड्रोएमनियन में स्लोली डेवलपमेंट होता है, एब्डोमिनल इनलार्जमेंट जो होता है वो स्लो होता है।
फीटस के किडनी डैमेज से या हाइड्रोनेफ्रोसिस के केसेस में भी इस तरह का कंडीशन बन जाता है। तो फिर इसे मैनेज करने के लिए हमें ये इसको इंड्यूस पार्चुरेशन करना होता है और इस केस में डे 1 पे जब ये डायग्नोस हो गया तो इसमें पार्चुरेशन इंड्यूस करने के लिए दवाएं दी गई, जैसे कि क्लोप्रोस्टेनॉल, वैलाथमेट, एपिडोसिन जो आता है, बीटा मिथाजोन और डाई इथाइल स्टिलबेस्टेरॉल का कॉम्बिनेशन दे करके इसमें पार्चुरेशन इंड्यूस किया गया। क्योंकि
और उसके बाद नेक्स्ट डे से उसका जो फीटल सैक था वो रप्चर हो गया और आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि कई लीटर्स जो फ्लूइड है वो उसके जेनिटेलिया से फीमेल के निकल रहा है और लगभग 150 से 200 लीटर फ्लूइड निकला होगा, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं।
करो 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 करो, धीरे धीरे,
एक चीज़ विशेष ध्यान देने वाली होती है कि जब ये फ्लूइड निकल रहा होता है उस समय एनिमल जो है हाइपोवोलेमिक शॉक में चला जा सकता है, इसलिए अगर जब निकल रहा है तो वहाँ पे आपको फ्लूइड थेरापी करनी होती है।
रुक जाओ अब, रुक जाओ रुक जाओ, फिर धीरे से दबाना।
जैसा कि यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि हमारे जो स्टूडेंट्स हैं वो फ्लूइड थेरापी कर रहे हैं। हाइड्रोएलेंटोइस का प्रोग्नोसिस पुअर होता है, इसलिए इसमें फ्लूइड थेरापी के साथ साथ एग्रेसिव एंटीबायोसिस भी करना पड़ता है, क्योंकि वहाँ पे मेट्राइटिस होने के चांसेस रहते हैं। और फिर उसके बाद आपको डिस्टोकिया हैंडल करना होता है, लेकिन डिस्टोकिया हैंडल करना इतना आसान काम नहीं है। ये जो आपको दिख पा रहा है बड़े आसानी से जो मैनेज किया जा रहा है, इसमें फीटस मिल तक नहीं पा रहा था। और कई हमारे एक्सपर्ट जो गायनाकोलॉजी के हैं, doctor Anuj, doctor Agarwal, doctor Vikas, सब लोग मिल करके किसी तरह से इस केस को और इसके बच्चे को निकालने की प्रयास किए और अंततः फिर वो अपने काम में सक्सेसफुल हुए और ये बच्चा जो है बाहर निकल रहा है, जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं। ये इसको हैंडल किया जा रहा है और अल्टीमेटली जो बच्चा निकला वो भी जो बच्चा था वो तो फीटस डेड था, आप देख रहे हैं इसका फुली डेवलपमेंट भी नहीं हुआ है। और जो फीटस यहाँ पे अभी कोशिश की जा रही है कि इसे निकाला जाए, रोटेट थोड़ा सा कर रहे हैं, आप देख सकते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि वो आराम से बैठी हुई है और फिर उसे वाटर ऑफर किया गया तो पानी पी रही है। तो इस तरह से इस केस को मैनेज किया गया। तो दोस्तों, ये वीडियो आपको फील्ड में हाइड्रोएलेंटोइस के केसेस को मैनेज करने में मददगार होगा, मुझे ऐसा विश्वास है। और आप हमारे साथ बने रहें। और अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। धन्यवाद, नमस्कार।